हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एकदम मजे में हैं? जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, फाइटिंग स्टार्ट होने वाला है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है। आज का क्लास छूटा तो सब दिन परेशानी होगी। जो बच्चे नहीं जुड़े हैं जल्दी से जुड़ जाइए, और जो भी दोस्त नहीं जुड़े हैं सबको फटाफट खबर कर दीजिए, क्योंकि आज का गप है direction of magnetic force, most most important class. आज छूटना नहीं चाहिए किसी कारणवश। तो जल्दी अपने अपने दोस्तों को खबर कीजिए और सबको बुलाइए जल्दी से। तो चलिए, आप लोग तैयार हैं? जितने बच्चे अभी हैं सामने, सब लोग एकदम फुल माइंड कंसंट्रेट होके रहिए। तो चलिए, आपका प्यारा सर ललन सर के यूट्यूब चैनल में जुड़कर पढ़ाई करने के लिए आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। तो चलिए एकदम रेडी हो जाइए आप लोग और पूरा माइंड कंसंट्रेट करके एक घंटा हिलना नहीं है, कंप्लीट फुल माइंड कंसंट्रेट करके सुनेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन होंगे आपके सामने। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछकर आपसे। सबसे पहले किसका जवाब आएगा मैं ये देखना चाहूंगा। तैयार हैं क्वेश्चन सुनने के लिए? रेडी? तो सबसे पहले प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने आएगा। ये मैग्नेटिक फील्ड है आपका, और इस डायरेक्शन में चार्ज पार्टिकल को पॉजिटिव चार्ज है क्यू भी वेलोसिटी से गति कराते हैं, तो आपका जो Magnetic Force का वैल्यू होगा वह वैल्यू क्या होगा? A B C D four options हैं, उसमें से आपको चूज करना है जल्दी से। मैंने पूछा क्या है, मेरे इनवर्ड आउटवर्ड कर रहे हैं बाबू मेरे।
कुछ बच्चों ने डी भी लिखा है, कुछ बच्चों ने सी, 90% ने सी लिखा है, 10% ने डी लिखा है। तो 90% लोग समाज में तंदुरुस्त होते हैं, 10% नहीं रहेंगे वैल्यू में तब। चलिए, बहुत सुंदर बात युवराज ने कहा है कि सर 100% मेरा आंसर सही है और वास्तव में आपका सही जवाब है। इसका मतलब पिछले क्लास का बात तो अपने पढ़ के आया है, क्लास में उपस्थित हुए हैं, वेरी गुड। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों को। चलिए, हमारा टॉपिक है आज का डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। हम बच्चों ने पिछले क्लास में देखा था कि सर कोई भी एक चार्ज पार्टिकल है, यदि यह मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर भी इस डायरेक्शन में है और एक charge particle plus Q charge है और वो इस डायरेक्शन में यदि उसका वेलोसिटी है और दोनों के बीच का एंगल यदि थीटा है तो इस चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगेगा और उस फोर्स का वैल्यू कितना होगा, तो उस फोर्स का वैल्यू वेक्टर फॉर्म में लिखना है। तो मैंने लिखा था Q into vector V cross vector B, ये आपको याद होगा। आप सिर्फ मैग्नीट्यूड का बात करें तो मैग्नीट्यूड का बात करें तो F M equal to Q V B sine theta ये लिखा गया था। फिर उसमें बताया था बहुत सारा केस कि जीरो कब कब होगा और मैक्सिमम फोर्स कब होगा, ये सारी बातें आपको बताया गया था। और तीसरा पॉइंट में आपको बताना है अब direction, direction of magnetic force, चुंबकीय बल का दिशा। छोटा छोटा वर्ड इंग्लिश में भी लिख दिया करेंगे, आप लोग को एक्सेप्ट करने की आदत हो जाएगी और आप एक्सेप्ट करेंगे। अब इस पॉइंट पर हम लोग फोकस करेंगे, डायरेक्शन ऑफ Magnetic Force। तो चलिए अब हेडिंग बनाते हैं हम लोग, डायरेक्शन ऑफ Magnetic Force।
चुंबकीय बल का दिशा। संतुष्ट हैं? अब इसके बारे में क्या है? तो Magnetic Force के दिशा को बताने के लिए आपको तीन नियम पर हम चर्चा करेंगे। अभी भी जो बच्चे नहीं जुटे हैं जल्दी जल्दी अपने दोस्त को बुलाइए आप लोग, क्योंकि क्लास छूटना नहीं चाहिए अभी से। चूँकि हम देख रहे हैं कि लगभग टीचर अब क्या कर रहे हैं, क्लास ऑनलाइन खत्म होती है लाइव क्लास, और अपने वीडियो को ऑफ कर देते हैं, तो वहाँ पर जोर लगा के बच्चे एकदम कस के भिड़ते हैं। तो मैं थोड़ा सा अब नॉर्मल हूँ कि चलो कोई बात ना, देखते रहिए दिन भर, तो लाइव नहीं होते हैं, तो मैं भी उसी फंडा को अपनाऊंगा। आज बोल दिया, अगले क्लास से, कल के बाद से मैं उसी फंडा पर जाऊंगा, लाइव क्लास खत्म, वीडियो ऑफ, ठीक है। इसीलिए इस बात को ध्यान रखिए, कल से, आज नहीं करूंगा, आज चूंकि सबको सीखना जरूरी है, कल से टाइट हो जाएंगे। क्लास देखिए तुरंत, ठीक है, जैसे ऑफलाइन में होता है, पढ़े आए क्लास उपस्थित हुए तो ठीक है, उपस्थित नहीं हुए तो कहानी खत्म। लेकिन मैं तुरंत नहीं करूंगा, एक घंटे के बाद करूंगा। क्लास के बाद भी एक घंटा आपको समय देंगे, क्लास को लाइव करके देखने का, समझने का मौका देंगे। हम थोड़ा सा मुलायम रहेंगे, हंड्रेड परसेंट हार्ड नहीं रहेंगे। आइए गौर से सर, डायरेक्शन को बताने के लिए निम्नलिखित रूल है। निम्नलिखित नियम है, रूल है, वो कौन-कौन है? सबसे पहला और सबसे फेमस, किसी भी स्थिति में ये काम देता है, और वो है राइट हैंडेड स्क्रू रूल। इसको हिंदी में ना बोलना है, ना सुनना है, ना लिखना है, इसके कंसेप्ट को समझना है हिंदी में, लेकिन इस लाइन को इंग्लिश में ही याद रखना है, इंग्लिश में ही लिखना है। राइट हैंडेड स्क्रू रूल, एक बार बोल देते हैं, दक्षिण हस्त पेंच नियम। ये कहता क्या सर कि अपने राइट हैंड में एक स्क्रू ड्राइवर को लेंगे और उसको क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉक रोटेट करेंगे। यदि आप उसको एंटी क्लॉक रोटेट करते हैं तो फोर्स प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड होगा, और यदि क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं तो इनवर्ड होगा। तो एक छोटा सा कंसेप्ट इनके अनुसार मैं ये मैग्नेटिक फील्ड को दिखा रहा हूँ। बोर्ड के प्लेन में लेटा हुआ है, वेलोसिटी भी बोर्ड के प्लेन में है, लेकिन दोनों के बीच का एंगल थीटा है।
तो अब आपको याद करिएगा, इस फोर्स का वैल्यू बताने के लिए vector B cross vector B पर डिपेंड होना है। Vector B cross vector B का दिशा जिधर होगा MAGNETIC FORCE का दिशा भी उधर होगा, और vector B cross vector B का दिशा राइट हैंडेड स्क्रू रूल से बताने के लिए मैं आपको एकदम खूब अच्छा से पिछले क्लास के पिछले क्लास में मीन्स सेशन टू में मैं सिखा चुका हूँ, सेशन थ्री में, सॉरी सेशन थ्री, थ्री में सिखा चुका हूँ। तो यहाँ पर कहता है भी क्रॉस बी लेना है, तो भी को रोटेट करें बी की ओर, तो vector B cross vector B होगा ये, और ये हो गया आपका यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज हुआ ये। यदि ये एंटी क्लॉकवाइज आपका हाथ घुमा भी क्रॉस बी लेने में, तो MAGNETIC FORCE जो होगा वो आउटवर्ड होगा। तो आउटवर्ड बताने के लिए आपको डॉट देना है, और ये बताएगा फोर्स को, आउटवर्ड फोर्स को बताएगा, और ये हो जाएगा आउटवर्ड। तो MAGNETIC FORCE हो जाएगा outward perpendicular to the plane. यही है राइट हैंडेड स्क्रू रूल, यही कहता है। यदि B cross B anti clock होगा तो फोर्स का दिशा तल के लंबवत बाहर की ओर होगा। तो यहां पर मैं बताऊंगा कि यदि vector B cross vector B anti clockwise हो, सुनिएगा क्वेश्चन पूछेंगे फटाफट, मजा आएगा पूरा क्लास है, यदि देख लीजिएगा तो आपको लगेगा यस सर आज बहुत अच्छा चीज सीख लिए। और वो रूल जो सीखेंगे आज, ये डायरेक्शन पर रोज का काम होगा। एंटी क्लॉकवाइज हो तो MAGNETIC FORCE ना लिख के सिंबल लिख देते हैं, समझ जाइएगा। MAGNETIC FORCE का दिशा तल के लंबवत बाहर की ओर, बाहर की ओर होगा। तो बाहर की ओर को अंग्रेजी में कहते हैं outward perpendicular to the plane. वहां इंग्लिश में लिखे हैं या हिंदी में लिख दिए, संतुष्ट हो जाएंगे आप। अब देखेंगे आउटवर्ड, ध्यान से देखिएगा, आउटवर्ड को दिखाने के लिए डॉट का सिंबल देते हैं, चाहे फोर्स या मैग्नेटिक फील्ड, किसी को हम लोग पूरे फिजिक्स में आप देखेंगे बुक, बुक में डॉट बना हुआ मिलेगा, इस तरह से क्रॉस मिलेगा। तो जहां पर आउटवर्ड दिखाना है वहां पर सिंबल डॉट रहता है। ये एक मान्यता है, इस मान्यता को हम लोग को याद रखना है। तो ये हुआ इस तरह से एक स्टेप ये हुआ। दूसरा स्टेप आपके सामने मैं ला रहा हूं।
ऐसा होगा सर कि <clears throat> यदि vector V cross vector B आपका क्लॉकवाइज हो जाए, फिगर चेंज करके दिखा देता हूं। यदि वेक्टर बी ये है और चार्ज पार्टिकल को इस दिशा में गति कराते हैं तो ये एंगल थीटा आपका है, तो वेक्टर भी क्रॉस बी जब लेंगे तो आपका ये होगा क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज होगा। यदि ये क्लॉकवाइज होगा तो आपको बोलना होगा यहाँ पर क्रॉस का चिन्ह दीजिएगा, क्योंकि क्रॉस का चिन्ह बताएगा फोर्स जो होगा आपका ये होगा inward, inward perpendicular to the plane. इसको सेंटेंस में लिखना चाहेंगे तो सेंटेंस में हम लोग क्या लिखेंगे सर? हम लोग लिखेंगे कि यदि vector V cross vector B clockwise हो, क्लॉकवाइज हो तो magnetic force vector F M का दिशा तल के लंबवत, थोड़ा कट गया ना, तल के लंबवत, लंबवत अंदर की ओर होता है। ये बातें आपको याद रखना है। तो इनवर्ड, इनवर्ड को फिगर में सूचित करना है, क्रॉस साइन ऐसा दिया रहेगा तो ये इनवर्ड परपेंडिकुलर को शो करेगा और आउटवर्ड को डॉट से डिनोट करेंगे। तो इस तरह का चीज आपको याद रखना है। ये राइट हैंडेड स्क्रू रूल के द्वारा हम लोग दिखाएंगे। तो हम क्वेश्चन पूछेंगे आपको कुछ ही देर में बोर्ड पर और आपको फटाफट जवाब देना है। तो क्या यहाँ तक आपने सुन लिया? इसमें किसी बच्चे के मन में कुछ क्वेश्चन आया हो तो जल्दी पूछिए, हम आगे बढ़ेंगे। या नहीं पूछना है ओके तो यस करके बोलिए सर आगे बढ़ जाइए। बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, लाइक करने में कंजूसी कर रहे हैं, लाइक कीजिए। जो नए बच्चे जुड़े होंगे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। कुछ बच्चे हमसे पूछता है कि सर हमको नोटिस नहीं मिलता जब क्लास शुरू होने के पहले, तो भाई मेरे आप बेल आइकन नहीं दबाए होंगे इसीलिए आपका नोटिस आपको नहीं मिलता है। सब्सक्राइब करने में, लाइक करने में कोई कंजूसी नहीं, एकदम जोश में पढ़िए, मस्ती से पढ़िए। मैं आपको वादा किया हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप में मैं लिख के भेजा था कि चैप्टर फोर को जो बच्चा शुरू से पढ़ लेगा मैं उनको गारंटी हूँ हंड्रेड परसेंट समझा के रहूँगा। यदि मैं समझाने में असफल हो जाऊँगा तो पढ़ाना बंद कर दूंगा। मेरा इतना बड़ा चैलेंज है, यह सामान्य चैलेंज नहीं होता है। आप कितनों कमज़ोर स्टूडेंट हैं, बस कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, लाइव क्लास आइए, ढंग से पढ़िए, कंटिन्यू मेरा चैलेंज है।
हो गया यहाँ तक कंप्लीट। चलिए अब इसको मैं डिलीट करता हूं। इतना सा चीज आपको याद हो गया होगा, उम्मीद है सभी बच्चों का। अब हम बच्चे लोग दूसरा रूल इसमें है उसको भी बताएंगे, तीसरा रूल बताएंगे, और तब आपके सामने डायरेक्शन पर हम बोर्ड पे फिगर बनाएंगे और आपके आंसर का मैं इंतजार करूंगा। कल मैंने प्रीमियर क्लास दिया था, मेरे बहुत सारे बच्चे ने आजकल से छोड़ दिया। नहीं, प्रीमियर हो या लाइव क्लास हो, क्लास आपका टाइम पर स्टार्ट हुआ, आप उसको फॉलो कीजिए। प्रीमियर कभी-कभी करेंगे, पहले बोल देता हूँ। कभी इमरजेंसी वर्क हमको दिख गया कि शाम में हमको एब्सेंट होना है, हमको दिख जाएगा, हमको पता चल जाएगा, तो मैं दिन में ही प्रीमियर करके आपको छोड़ दूंगा। आप अपने टाइम पे उसको फॉलो करेंगे, क्योंकि कल के बाद यदि आप आस्कत करेंगे तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत होगा। न शाम का क्लास रात तक में ही ख़त्म करना है, कल सुबह देखने का इंतजार नहीं करना है। और उसके बाद देखिएगा तो वह ऐप में चला जाएगा, ऐप में आपको देख सकते हैं, लेकिन ऐप में जाएगा कब जाएगा कहना मुश्किल है, क्योंकि डेवलपर साहब अभी समय पर नहीं दे रहे समय। आइए निम्नलिखित नियम है दूसरा में, Fleming's left hand rule, Fleming left hand rule, इसमें क्या कहता है, बाएं हाथ के तीन उंगली को मध्यमा, तर्जनी, अंगूठा, middle finger, four finger, thumb को परस्पर लंबवत फैलाते हैं, परस्पर लंबवत फैलाते हैं, मतलब X axis, Y axis, Z axis. Sir ready, X axis, Y axis, Z axis, तीनों एक्सिस एक दूसरे के लंबवत होता है, परपेंडिकुलर होता है। उसी तरह से हम अपने लेफ्ट हैंड के थ्री फिंगर्स को एक दूसरे के लंबवत फैलाएंगे। उसमें से आपका ये जो फोर फिंगर है, हिंदी में कहते हैं तर्जनी, ये मैग्नेटिक फील्ड के दिशा को बताएगा, और ये जो मिडिल फिंगर है, मध्यमा जो बोलते हैं हिंदी में, वो बताएगा पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्शन को या करंट के डायरेक्शन को। तो ये जो अंगूठा है ये जो अंगूठा है ये बताएगा फोर्स के डायरेक्शन को, फोर्स किधर लगेगा। लेकिन एक कंडीशन है, इसका रूल यूज हर जगह नहीं होगा। ये यूज जो करेंगे एक कंडीशन हो गया, शर्त हो गया कि शर्त याद रखिएगा कि वेक्टर भी तथा बी एक दूसरे के लंबवत हो। हमेशा इसका यूज नहीं होगा, लेकिन पहला जो नियम बताया वो हमेशा यूज होगा। एंगल दोनों के बीच कुछ भी रहे हमेशा उसको यूज करेंगे, फर्स्ट लॉ को, राइट हैंडेड स्क्रू रूल को। लेकिन ये यूज आपका सिर्फ परपेंडिकुलर होगा क्योंकि इसमें थ्री फिंगर्स को एक दूसरे के लंबवत रखा गया है। मैग्नेटिक फील्ड यदि इधर होगा, करंट या पॉजिटिव चार्ज का मोशन का दिशा इधर होगा, तो दोनों एक दूसरे के लंबवत होना चाहिए, तभी इसको हम फॉलो कर पाएंगे, राइट। इसको ध्यान में रखिएगा। सेट हुआ मन में? यस सर। तो इसमें से हम आपको एक हल्का सा फिगर बना के दिखाना चाहते हैं। थ्री डायमेंशनल फिगर होगा, परफेक्ट तो नहीं होगा हंड्रेड परसेंट, लेकिन कोशिश करते हैं आपको फिगर भी दिखा देने का। ये हुआ आपका मैग्नेटिक फील्ड के दिशा को बताएगा, ये थंब हो गया, ये बताएगा magnetic force की दिशा को, ये बताएगा वेलोसिटी के दिशा को, लेकिन किसका दिशा? पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज के गति का दिशा ये बताएगा। तो सब एक दूसरे के लंबवत है। इसको बोलते हैं अंग्रेजी में thumb, T H U M B, thumb. इसको बोलते हैं फोर फिंगर, फोर फिंगर, इसको बोलते हैं middle finger, middle finger Hindi में कहते हैं इसको अंगूठा छाप। इसको कहते हैं तर्जनी। सीखिएगा एकदम ओ आ से सिखा रहे हैं जीरो लेवल से। इसको कहते हैं मध्यमा। तो इसको याद रखने का कंसेप्ट हुआ कि सर इस तरह से हम लोग याद रखेंगे।
थंब या हिंदी लिखते हैं, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा। इसको अंगूठा को कहिएगा सबसे स्ट्रॉन्ग, आपके हाथ में सबसे ताकतवर यही है, तो ये आप इसको आप कहेंगे फादर। तर्जनी उससे कमजोर होता है, इसको आप कहेंगे मदर, और मध्यमा इसको कहेंगे child. F means magnetic force, F बताएगा Magnetic Force, मदर बताएगा मैग्नेटिक फील्ड, वेक्टर बी, एम हुआ मैग्नेटिक फील्ड, एफ हुआ फोर्स, और सी हुआ करंट। सी बताएगा कौन? करंट। करंट का मतलब हुआ जब करंट का चर्चा होगा तो आई भी वहां सोचेंगे, लेकिन करंट नहीं बोलेंगे तो यहाँ कहेंगे motion of positive charge. Positive charge का गति का दिशा। करंट मतलब पॉजिटिव चार्ज की गति का दिशा, क्योंकि करंट इलेक्ट्रॉन की गति के विपरीत दिशा में होता है। इलेक्ट्रॉन का गति यदि लेफ्ट से राइट है तो धन आवेश का गति राइट से लेफ्ट होगा, ये मानेंगे, तो पॉजिटिव चार्ज की गति की दिशा को मानेंगे या करंट बोलेंगे। तो ये हुआ कंसेप्ट याद रखने का। ये तीनों परस्पर लंबवत होते हैं, शुरू में ही बोल दिए हैं। तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है, इस कंसेप्ट के द्वारा फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल का अप्लाई करेंगे। तो मैं इसको डिलीट करने वाला हूं, आप जल्दी से इसको शॉर्ट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट। जब क्वेश्चन पूछने लगेंगे तब आपको सेट करना है मन में, तो आप ध्यान दीजिएगा। जो भी बच्चे आएंगे क्लास जुड़े और क्लास जुड़ के पाँच मिनट भी क्लास करते हैं और छोड़ देते हैं तो लाइक करके सब्सक्राइब करके छोड़िएगा, बेल आइकन दबा के छोड़िएगा, क्योंकि दूसरे दिन आपको सूचना मिल जाएगा। आइए गौर से अब हम यहाँ से डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। Fleming's left hand, left hand ये लिया मैंने, इसके थ्री फिंगर्स को मध्यमा तर्जनी अंगूठा को एक दूसरे के लंबवत फैलाते हैं। लंबवत फैलाने के बाद हम देखेंगे यदि मैग्नेटिक फील्ड का दिशा, सबसे पहले हम लोगों को अपने इस तीनों फिंगर को जो सेट करेंगे मैग्नेटिक फील्ड के दिशा में, तब सेट करेंगे मध्यमा को करंट दिशा या पॉजिटिव चार्ज का गति का दिशा, तब यह अंगूठा अपने आप बता देगा फोर्स किधर लगना चाहिए। तो मैं तुरंत इस पे एक दो क्वेश्चन पूछ लेता हूं, फिगर बना के आप लोग जवाब देंगे, देखेंगे सबसे पहले कौन। गौरी कुमारी गुड इवनिंग, बहुत देर से जुड़े हैं बाद में, चलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अभी गौर से सुनिएगा।
तो बच्चों लोग, मैंने आप बच्चों को कहा था पिछले क्लास में और अभी भी मैं बोलता हूँ, आप सभी बच्चे तो पढ़ रहे हैं, फ़ायदा उठा ही रहे हैं। आप थोड़ा सा अपने जूनियर के बारे में भी विचार कीजिए। आपके जूनियर लोग समाज में जहाँ तहाँ हैं, जैसे तैसे हैं, आपके सहारे का ज़रूरत उनको है। आप बच्चे थोड़ा बहुत उनको हेल्प करेंगे, यूट्यूब में खोल के उसको वीडियो दिखा देंगे, वीडियो दिखा के चैनल के बारे में बता देंगे, welcome दबा देंगे, सब्सक्राइब करवा देंगे और उनका सुबह क्लास होता है सात से आठ, वो उनको आप बता देंगे कंप्लीट। इतना चीज़ करने के बाद आपको अपने परिवार के ओर से बहुत बहुत धन्यवाद मिलेगा। आप हमारे एक परिवार के एक सदस्य बन चुके हैं। यहाँ पर ज़मीन का बंटवारा नहीं करेंगे, लेकिन गुरुजी और स्टूडेंट का जो रिश्ता है, यह एक परिवार से बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग रिश्ता होता है। लेकिन कभी कभी सर आप गुस्सा जाते हैं, अच्छी बात नहीं है। हर गार्जियन अपने बच्चों के ऊपर गुस्साता है। यदि बच्चे मेरे डिसिप्लिन होकर नहीं चलेंगे तो गार्जियन गुस्साएँगे ज़रूर। तो मैं यदि कभी कभी गुस्साता हूँ तो घर छोड़ के आप भाग नहीं है ना जाते हैं? नहीं सर, घर छोड़ के कैसे भाग जाएँगे? तो उसी तरह से ये आपका एक असहाय गार्जियन आप पर कभी कभी गुस्सा जाता है, तो आपको घर छोड़ के नहीं भागना है, घर को पकड़े रहना है और ईमानदारी से पढ़ाई करना है। ठीक, आइए क्वेश्चन आपको पोट लिए पहले आप क्वेश्चन, आप दिमाग में टेंशन देंगे, देखें सबसे पहले जवाब किसका आता है, राइट। एक फिगर बनाता हूं, फिगर में इधर दिखाया मैंने मैग्नेटिक फील्ड के दिशा को, और एक चार्ज पार्टिकल है, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल का चार्ज है प्लस क्यू, ये गति कर रहा है तुम्हारा, इस दिशा में गति कर रहा है, वेग का दिशा दिखाया, मतलब ये एक दूसरे के लंबवत है। तो यहाँ पर फोर्स लगेंगे, इस चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगेगा, उस फोर्स का दिशा वेक्टर बी बोर्ड के तल में लेटा हुआ है, वेक्टर बी गति का दिशा भी बोर्ड के तल में है, तो Magnetic Force का दिशा का दिशा आपको बोलना है। मैं दो शब्द लिखूंगा, ए और बी, इनवर्ड परपेंडिकुलर, समझ गए होंगे, और बी नंबर में लिखूंगा मैं आउटवर्ड परपेंडिकुलर, सी में लिखूंगा बोथ और डी में लिखूंगा नन ऑफ these. आप इस चार में से कौन आंसर को चूज करते हैं, आप लोग जल्दी से आंसर चूज करके बताइए, मैं देखता हूं कितने बच्चों का सही होता है।
कोई आसकत नहीं, दिमाग पे थोड़ा जोर दीजिए। मैं आपको वादा किया हूं सिखाने का, तो थ्योरी लिखाते समय कुछ बच्चे सीख जाते हैं, कुछ बच्चे क्वेश्चन पूछने पे सीखते हैं। मैं बार बार क्वेश्चन पूछते रहूंगा, उतना क्वेश्चन पूछूंगा जब तक सबका जवाब सही आ ना जाए। तो यदि किसी का आंसर सही है तो उसमें से देखेंगे। आप लोग का एकदम स्क्रीन चार्ट इतना तेज दौड़ रहा है। ए ए ए ए ए ए ए बी भी आवाज जवाब आ गया। कुछ बच्चा ने बी भी लिखा बीच में, वर्ड नहीं लिखना है, ए बी सी खाली लिखिए। हाँ, हमारे कुछ बच्चे ने कहा था सर मैंने जो लिखा हंड्रेड परसेंट गारंटी है। वाह, इतना कॉन्फिडेंस, यही तो मैं चाहता हूं। बी जवाब आ जा रहा है बीच बीच में। चलिए अब सही जवाब और गलत जवाब निकालने के लिए आइए मेरे साथ आप सहयोग कीजिए। अब रुक जाइए आप लोग, चैट बॉक्स को रोकिए। अब मेरे गप को सुनेंगे। मैं कहा कि इसको दिशा को बताने के लिए फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल तब यूज करेंगे जब बी और भी एक दूसरे के लंबवत हो। तो बी और भी एक दूसरे के लंबवत है, मैं यहाँ लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई कर सकता हूं। तो ये आपका फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड दिखा दिया मैंने। तो सबसे बोला था पहले कि ये जो मेरा तर्जनी है, ये तर्जनी ये बताएगा मैग्नेटिक फील्ड के दिशा को। तो सबसे पहले मैं इसको सेट करूंगा, तब मैं मध्यमा को सेट करूंगा। ये चार्ज पार्टिकल के गति को दिखाएगा, लेकिन वो चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव होना चाहिए। तब अंगूठा बताएगा फोर्स किधर लगेगा। तो सर बोर्ड के प्लेन में मैंने सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड को दिखा दिया तर्जनी के दिशा में। अब हाथ को घुमाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये मध्यमा जो है आपका नीचे बता रहा है, लेकिन गति इधर ऊपर की ओर है। तो हाथ को घुमाएंगे सर, घुमा के मैं ऐसे सेट किया, चुंबकीय क्षेत्र गति का दिशा, तो बल किधर लगेगा? अंदर की ओर। तो मेरे बच्चे सही थे आप लोग, ए वाले। जितने लोगों का ए था लिखिए जल्दी से, यस वाई लिखिए। ए जितने लोगों का था जवाब वाई लिखिए अपने आंसर में। वाह, बहुत सुंदर, बहुत सारे बच्चे मेरे सही जवाब दिए। चलो 99% बच्चों का जवाब सही है, इसका मतलब इस बात को आपने फॉलो किया, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अब एक स्टेप और आगे बढ़ूंगा मैं, क्वेश्चन चेंज। इस बार दिमाग लगाइएगा। ये वेक्टर बी है सर, और चार्ज पार्टिकल इस दिशा में गति कर रहा है, वेग का दिशा इधर है, और ये चार्ज आपका पॉजिटिव चार्ज है। आंसर वही रहेगा, ऑप्शन वही है। अब उसमें से टिक करना है आपको कौन सही गलत होगा। फिगर बदल गया आपका, इस क्वेश्चन का जवाब देना है।
ऑप्शन हमेशा वही रखेंगे। इस क्वेश्चन का जवाब ये है। अब दीजिए जवाब इस फिगर से, आंसर दीजिए जल्दी से। चलिए एकदम सही जवाब है आपका। इस बार आपने जवाब दिया बी और ये एकदम हंड्रेड परसेंट आपका सही जवाब है। आइए गौर से मैं फटाफट चेक करा देता हूँ जिसको गलती हुआ था, कंफ्यूजन हुआ। सर मैग्नेटिक फील्ड का दिशा ये दिखा दिए और ये मध्यमा वेग के दिशा में है, तो ठीक है, तो फोर्स क्या होगा? आउटवर्ड। फोर्स क्या होगा? आउटवर्ड। चलिए आपका सही जवाब है, यहाँ पर हो गया। तो आउटवर्ड को दर्शाने के लिए यहाँ पर हम लोग ऐसे घेर के डॉट दे देंगे, पिछले वाले में क्रॉस का चिन्ह देते, तो यहाँ जो फोर्स होगा ये फोर्स आपका होगा आउटवर्ड, ये डॉट बताएगा आउटवर्ड, क्रॉस का चिन्ह देंगे तो बताएगा इनवर्ड। ये भी चिन्ह बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखिएगा। चलिए फिगर बदलता हूँ, आपके बीच फिगर दूसरा आएगा, आंसर ऑप्शन यही रहेगा, आपको सही गलत सेलेक्ट करना है यहाँ से। सर मैग्नेटिक फील्ड आपका ये है, ठीक है, कोई डाउट मन में नहीं, इसको थोड़ा बदलते हैं। मैग्नेटिक फील्ड इस दिशा में है सर, और एक चार्ज पार्टिकल इस दिशा में गति कर रहा है, लेकिन 90 एंगल बन रहा है। चार्ज पार्टिकल जो चार्ज पॉजिटिव है, तो बताइए यहाँ पर फोर्स इस चारों में से कौन सही होगा? जल्दी से सोच के, लेकिन गलती नहीं आना चाहिए। एबीसीडी एबीसीडी जल्दी से। थोड़ा सा कंफ्यूज कराने का मैं कोशिश किया हूं आप लोगों को। अब देखते हैं हमारे बच्चे कितने कंफ्यूज होते हैं। चलिए अब आइए गौर से, सही जवाब के लिए मेरा पास सुनिए। लेफ्ट हैंड को अप्लाई करना चाहते हैं तो सर मैग्नेटिक फील्ड इस दिशा में है, राइट? तो मैग्नेटिक फील्ड यदि इस दिशा में है तो इसको तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, तो आपको ऐसे दिखाना होगा। मैग्नेटिक फील्ड इस दिशा में, वेग का दिशा उधर, तो बल किधर लगेगा? आउटवर्ड होगा। तो यहाँ पर आंसर हो गया आपका बी नंबर सही जवाब है, आउटवर्ड।
चलिए अब हम लोग चेंज करते हैं बात को और एक क्वेश्चन पूछेंगे, तब फिर आपको आगे बढ़ाएंगे। सर यहाँ पर आपका ये मैग्नेटिक फील्ड का दिशा मैं दिखा रहा हूँ, वेक्टर बी इधर दिखा दिया मैंने और एक चार्ज पार्टिकल को इधर दिखा दिया, इसका गति का दिशा इधर दिखा दिया है, लेकिन ये चार्ज पार्टिकल निगेटिव है, माइनस क्यू है, चार्ज पार्टिकल का नेचर निगेटिव है, माइनस क्यू चार्ज है। अब बता दो मेरे बच्चों, बाबू लोग, इस पर फोर्स जो लगेगा वो फोर्स किधर होगा, इसमें से कौन सा सही जवाब होगा, जल्दी आप बताइए, आपके आंसर का वेट करूंगा मैं। सब चीज यही है, चार्ज निगेटिव ले लिए हैं, बता रहे हैं आप लोग आंसर क्या। आइए गौर से, चलिए बहुत सुंदर बात, जवाब लगभग लगभग का सही हो रहा है। अब यहाँ सेट करना है sir, Fleming's left hand rule, right. चलिए मैग्नेटिक फील्ड तर्जनी के दिशा में दिखा दिए, लेकिन गति तुम्हारा इधर हो रहा है सर, तर्जनी ये हुआ मैग्नेटिक फील्ड के दिशा में और ये मध्यमा गति की दिशा में, तो बल, बल, बल इस दिशा में। लेकिन फ्लेमिंग साहब ने कहा था पॉजिटिव चार्ज के लिए, तो पॉजिटिव चार्ज के लिए हो रहा है इनवर्ड, और चार्ज यदि निगेटिव है तो उसका उल्टा करना है आउटवर्ड, तो यहाँ पर फोर्स हो जाएगा आउटवर्ड, आंसर होगा बी नंबर आपका जवाब हो रहा था। इस बार कंफ्यूज किए थे हमारे प्रभु बच्चे, जूली कुमारी क्या क्या है कंफ्यूज कर गए, बबीता कुमारी ने दे दिया डी रे, डी नहीं होगा बाबू, बल तो लगना ही है, चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव हो या निगेटिव हो लगेगा। तो चलिए अब मैं यहाँ लिखता हूँ नोट करके, इसको फिगर के नीचे एक नोट करके लिख देता हूँ, भविष्य में गलती ना हो। पॉजिटिव चार्ज रहने पर फोर्स इनवर्ड होता, लेकिन यहाँ पर दूसरा नंबर है निगेटिव चार्ज है तो उसका उल्टा हो जाएगा, निगेटिव चार्ज पर बल क्या हो जाएगा, वेक्टर एफ एम जो हो जाएगा वो आउटवर्ड हो जाएगा।
तो आउटवर्ड होगा, ठीक है, क्लियर, संतुष्ट हैं? चलिए, बहुत सुंदर बात। अब क्वेश्चन पूछने से अभी हम थके नहीं, सबका जवाब सही नहीं आया था इस बार, इसलिए मैं क्वेश्चन को पूछने में अभी बाकी रह है और एक क्वेश्चन पूछूंगा मैं आपसे। सर ये मैग्नेटिक फील्ड को दिखा दिया, ये गति का दिशा दिखा दिया, लेकिन ये चार्ज निगेटिव है, बताइए जल्दी से, उसमें चारों में से आंसर सही बताइए, जल्दी बताइए, थकिएगा नहीं, अभी क्लास और आधा घंटा चलेगा, बीच में आसकत नहीं करना है आप लोगों को। अभी तो बहुत सिंपल है, अभी और जटिल जटिल क्वेश्चन आपके सामने आएंगे। पाम रूल बताएंगे अभी, तीसरा रूल, पाम रूल बताकर आपको फिर डायरेक्शन पूछूंगा। भविष्य में आपको डायरेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो, मेरी ये प्लानिंग है, इसलिए क्लास को लीव करने का कोशिश नहीं करेंगे आप लोग, कंटिन्यू मेंटेन रहेंगे करेंगे। सभी बच्चों ने ए जवाब दिया, कुछ बच्चे बी आ गए, शिवम कुमार बी, अमित कुमार बी बोल दिए हैं, प्रमोद यादव बी बोल दिए हैं, और भी हमारे कुछ बच्चे बी बोल रहे हैं, सौरभ कुमार भी बी बोल रहे हैं। आइए रेडी। ये सर हमारा मैग्नेटिक फील्ड का दिशा है, आइए गौर से देखिएगा। मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड का दिशा ये है, इधर गति का दिशा ये है वेरी गुड, और ये होना चाहिए आउटवर्ड। यदि चार्ज पॉजिटिव होता तो मैं कहता आउटवर्ड, लेकिन चार्ज निगेटिव है तो क्या हो जाएगा, उसका उल्टा इनवर्ड हो जाएगा, सही होगा ए नंबर में इनवर्ड, इसका आंसर सही होगा। संतुष्ट? यस। चलिए अब हम लोग यहां से इसको छोड़ते हैं, एक छोटा सा चीज मैं पूछूंगा, लास्ट क्वेश्चन आपके अनुसार। मैग्नेटिक फील्ड सर वेक्टर ये है और एक चार्ज पार्टिकल को चार्ज ये निगेटिव चार्ज पार्टिकल है और इस दिशा में वो गति कर रहा है, तो अब बताइए इसमें से सही आंसर कौन होगा? इस बार सही आपका दिमाग का टेस्ट होगा।
सागर बाबू, क्वेश्चन का आंसर देने से फुर्सत नहीं है आपको। मैंने आपको बाबू कहा है, प्रतिष्ठा बचाइए, सम्मान कीजिए। इसमें आंसर बताइए एबीसीडी। हम सभी लोग तैयार हैं और सही जवाब हुआ D. This is the anti parallel, anti parallel, theta 180 degree, magnetic force Q V B sine 180 degree, force is zero. Force ही नहीं लगेगा तो डायरेक्शन का कोई गप ही नहीं होगा। हो गया कंप्लीट। चलिए, तो हम लोगों ने उम्मीद है यहाँ तक पकड़ लिया होगा बात। सर अच्छा, ये जो बता रहे थे सर आप फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, इसमें कभी-कभी आपसे कंफ्यूजन होता है, लेकिन एक छोटा सा चीज मैं आपको बता दूं, पहले भी बता चुका हूं कि यदि सर मैं राइट हैंड स्क्रू रूल को अप्लाई करूं तो मुझसे गलती होने का कोई चांस कभी नहीं होगा। यहां पर फोर्स आप बताओगे, मैं right hand screw rule apply करना चाहता हूं। पहला नियम सर बी क्रॉस बी, मतलब vector B cross vector B लेंगे तो ये सर क्लॉकवाइज हुआ, क्लॉकवाइज हुआ, चार्ज मैंने अभी दिया नहीं था, यदि चार्ज पॉजिटिव होता यहाँ पर तो हो जाता वो क्लॉकवाइज होने के कारण इनवर्ड, और यदि यहाँ चार्ज निगेटिव रखते तो उसका उल्टा हो जाता आउटवर्ड। तो स्क्रू रूल से हम बहुत जल्दी बता सकते हैं, बिना कंफ्यूजन का बता सकते हैं, कोई कष्ट नहीं होगा। तो क्लॉकवाइज यूज करके हम बता सकेंगे आराम से यहाँ पर। तो इस रूल के अनुसार यदि चार्ज पॉजिटिव है, पॉजिटिव चार्ज है, तो उसके लिए हमारा यहाँ पर ये रिजल्ट जाएगा इनवर्ड, इनवर्ड। यदि चार्ज यहाँ निगेटिव रखते तो यहाँ पर हो जाता आउटवर्ड।
तो चलिए ये कंसेप्ट अप्लाई कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बता दीजिएगा, कंफ्यूजन का कोई चांस नहीं होगा। अब मैं इसको छोड़ देता हूँ और तीसरा नियम फटाफट बताते हैं, और अभी आप छोड़ेंगे नहीं, आपको आठ पंद्रह तक क्लास होगी कंटिन्यू। अभी इसमें अगला पॉइंट भी पढ़ाएँगे, इसमें फोर्स के, Magnetic Force के बारे में, और उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड के यूनिट और डायमेंशन क्या होंगे, उसका डिफरेंट डिफरेंट क्या यूनिट होंगे, उन सारी बातों पर भी अभी चर्चाएँ होगी। तब लॉरेंज फोर्स का थोड़ा सा बात बता के आपको मैं छोड़ूँगा। तो तीसरा नियम आपका था राइट हैंड पाम रूल। आइए इसको समझिए फिगर के साथ, ये रूल क्या बताना चाहता है, कैसे बताना चाहता है, और तब यदि इसका जवाब आप सीख जाएँगे, जो बच्चे अभी तक पढ़े बहुत अच्छा, लेकिन अभी यदि दस मिनट नहीं सुनेंगे तो सबसे बुरा हो जाएगा। जो बच्चे अभी नहीं देखना छोड़ दिए होंगे उनको जल्दी बुला लीजिए, बाबू रे जल्दी आ जाओ, क्लास छूटना नहीं चाहिए अभी का। <clears throat> Right hand palm rule, right hand, ठीक है, ये राइट हैंड है, पाम इस सतह को कहते हैं, इसको कहते हैं पाम, नहीं हथेली। ये किसी को मारेंगे झापड़ तो इसी से ना मारते हैं, तो बल लगाएँगे, इसी से बल लगाएँगे, मतलब इसके लंबवत दिशा में बल को बताया जाता है। और उसके बाद ये फोर फिंगर को एक साथ सटा के रखेंगे और थंब को उसके परपेंडिकुलर रखेंगे। ये सभी चारों फिंगर एक साथ है और उसके लंबवत जो एंगल बनाता है यहाँ पे लंबवत, ये आपका अंगूठा है। तो ये तीन चीज हुआ, ये अंगूठा हुआ, ये आपका, ये सभी फिंगर एक साथ रहेगा, ये एक होगा, और ये हथेली का जो लंबवत दिशा होगा इधर, ये फोर्स को बताएगा। फोर्स हमेशा इसके लंबवत होगा, इसे सोचेंगे, ये हाथ जिधर जाएगा उधर ही फोर्स का दिशा होगा। अब फिर से मैं बोलता हूं, गौर से सुनेंगे इस बार फाइनल। सर ये आपका अंगूठा जो है वो गति के दिशा को बताएगा, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल के गति या करंट के गति को बताएगा, और ये सभी उंगलियाँ जो है मैग्नेटिक फील्ड के दिशा को बताएगा। तो ये जो हथेली है, पाम है, यह फोर्स के दिशा को बताएगा। यहाँ भी परपेंडिकुलर का गप होगा, यहाँ भी यदि तिरछा एंगल बनेगा तो वहां पर ये बातें फेल कर जाएँगे। तो इस तरह से हमको ध्यान देना है। तो इसको हम लोग फिगर को बोर्ड पे लाते हैं, आप ध्यान से सीखेंगे।
तो इधर जो बताएगा वो मैग्नेटिक फील्ड को बताएगा, ये जो बताएगा वेलोसिटी को बताएगा, और ये जो बताएगा पाम के तल के लंबवत जो होगा वह फोर्स को बताएगा। बहुत आसान से बात इसमें बोला गया है कि एकदम ऐसे जो देने का काम होता है उसी तरफ से बल उसी से लगेगा। इस तल के लंबवत इसको सोचा जाता है, इसको हमेशा ध्यान में रखेंगे। तो यह है आपका अंगूठा और ये वही सभी फिंगर जो हुआ मैग्नेटिक फील्ड को बताएगा और पाम के तल का लंबवत जो होगा फोर्स को बताएगा। तो इसका देखिएगा इंपॉर्टेंस कितना होगा, ये कितना अच्छा सा चीज है, ये कितना कठिन स्थिति में आपको हेल्प करेगा। तो मैं आपको फिगर बना रहा हूं उसको समझाने के लिए। ये बोर्ड के तल में इस बार मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, बोर्ड के तल के लंबवत है, या तो अंदर की ओर है या बाहर की ओर है। तो उस समय फोर्स किधर होगा उसको बताने के लिए ये बहुत गंभीर मुद्दा है, गंभीर पॉइंट है, उसको गौर से देखेंगे हम बच्चे लोग। सर इस बोर्ड के तल के लंबवत मैग्नेटिक फील्ड है अंदर की ओर, तो अंदर की ओर के सिंबल को, इनवर्ड को मैं क्रॉस साइन से दर्शाऊंगा। मैं बोला था कुछ देर पहले, आप लोग उसको फॉलो करेंगे। आप जब पढ़ेंगे इस चैप्टर के बुक को तो देखेंगे वहां पर ऐसा ऐसा सिंबल बना हुआ आपको बुक सब में मिलेगा, तो आप उसको क्या समझोगे। ये सिंबल होने का मतलब हुआ कि ये मैग्नेटिक फील्ड को बता रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड को बता रहा है, और ये मैग्नेटिक फील्ड किधर है ये आपको कह रहा है इनवर्ड। क्या है ये? Inward perpendicular, perpendi inward perpendicular to the plane. Sir ये मैग्नेटिक फील्ड का ये सिंबल हुआ, ऐसा कहीं पर बना हुआ है और ये कह रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड को बता रहा है, तो हम बच्चे समझेंगे कि बोर्ड के तल के लंबवत अंदर की ओर मैग्नेटिक फील्ड का दिशा है, राइट। अब इस मैग्नेटिक फील्ड का दिशा अंदर की ओर है और ये बोर्ड का सतह है, यहां पर मैंने एक चार्ज पार्टिकल को रखा, प्लस क्यू चार्ज रखा, और उसको मैं बोर्ड के तल में बाएँ से दाएँ की ओर राइट साइड में गति करा रहा हूँ भी वेग से, तो इस पर फोर्स किधर लगेगा ये पूछा जाता है आपसे। इस फोर्स के दिशा को आपको बताना है, ये फोर्स के दिशा को आपको बताना है ऊपर की ओर या नीचे की ओर, लेफ्ट साइड या राइट साइड। चार ऑप्शन यहाँ पर देंगे आपको। फोर्स का जो दिशा यहाँ पर पूछेंगे आपसे, वो फोर्स के दिशा में हम आपसे पूछेंगे चार ऑप्शन। पहला ऑप्शन में दूंगा मैं ऊपर की ओर, ऊपर की ओर, बी में कहूंगा मैं नीचे की ओर, ध्यान से देखिएगा, और सी में दूंगा मैं लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड, या डी में लिखूंगा मैं राइट साइड। ये चार चीज इसकी संभावना है। इस चार में से एक आंसर आपको बताना है यहाँ पर। तो आप इसको गौर से समझेंगे, ये थोड़ा सा मन पे जोर देने की बात है और ये फिगर आपको पूरे हर जगह मिलेगा सभी बुक में। क्वेश्चन इसमें बहुत सारा ट्रिपल ई में तो कई बार पूछा गया इस तरह का फिगर बना बना के, और उसी में आपको मैग्नेटिक फील्ड को गति भी कराना है, चार्ज पार्टिकल को साइक्लोट्रॉन की थ्योरी पढ़ेंगे आगे तो वहाँ ऐसा फिगर ही मिलेगा आपको। रेडी है सीखने के लिए एकदम फुल मूड में? आप लोग आंसर देने भी लगे, वाह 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 रे बहादुर सब, my dear student सब, तुम लोग खुश कर दिया हमको। सर आप बताते रहिए, हम लोग आंसर देना शुरू कर देंगे। वाह वाह, मजा आ रहा है हमको, बिना हिंट्स का आप लोग जवाब दे रहे हो, बहुत अच्छा लग रहा है। तुम लोगों ने आज हमको एकदम खुश कर दिया कि सर आप पूछे नहीं अभी जवाब देने, हम लोग देख फुर्सत। बहुत अच्छा, यही एक्टिविटी मैं चाहता था और अब दिखने लगा आप लोगों के द्वारा। यही प्यार चाहिए हमको। गलत जवाब हुआ सही जवाब हुआ जवाब देंगे, लाइव करेंगे और जवाब देंगे, इसमें कोई कंजूसी नहीं। गलत होगा आप सिखाइएगा सर, वेरी गुड। आगे बढ़ूं, अब मैं बात करता हूं, एक बार रिपीट करता हूं, यदि हो सकता है अभी लास्ट मोमेंट में कोई बच्चा जुड़ गया हो, चूंकि अभी आठ बजा है, कहीं दूसरे जगह क्लास करता होगा तो छोड़ के अभी वो अपने प्यारे सर का क्लास देखना शुरू कर रहा होगा, मे बी पॉसिबिलिटी है ये। तो मैं बताया कि क्रॉस चिन्ह के द्वारा ये बताया जाता है कि किसी भी चीज, कोई भी वेक्टर क्वांटिटी के दिशा को, डायरेक्शन को क्रॉस साइन के द्वारा दिखाया गया, इसका मतलब उस प्लेन के परपेंडिकुलर इनवर्ड बता रहा है वो। ये मैग्नेटिक फील्ड भी इनवर्ड है, अंदर की ओर, और इस तल में इस दिशा में गति कराया गया चार्ज पार्टिकल को, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को, तो यहाँ पर फोर्स लगेंगे इस मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा। इस पर फोर्स किधर होगा, ये चार ऑप्शन में से कोई एक हो सकता है। तो इसको हम बताएंगे राइट हैंड पाम रूल के द्वारा। इसको मैं सोचूंगा किसके द्वारा, राइट हैंड पाम रूल के द्वारा, और यही फिगर है उसके लिए।
ये सभी उंगलियाँ जो है मैग्नेटिक फ़ील्ड तरफ़ रखेंगे और इस अंगूठा को रखेंगे गति की दिशा में। और ये जो सतह है तल, ये जो हथेली है, ये हमें फोर्स को बताएगा। इसके परपेंडिकुलर फोर्स को देख, समझना है। तो आइए यहाँ पर सेट करता हूँ। Magnetic field inward, magnetic field inward, very very good. अब गति के दिशा में अंगूठा को ले जाएँगे, गति की दिशा में अंगूठा को ले गए, मैग्नेटिक फ़ील्ड इनवर्ड, गति की दिशा अंगूठा की ओर, तो फोर्स किधर लगेंगे? ऊपर की ओर, ऊपर की ओर, ऊपर की ओर। आंसर आपका सही हुआ ऊपर की ओर। और आप सभी बच्चों ने लगभग 95% बच्चों ने एक लिख चुका था। वेरी गुड, बहुत सुंदर बात। अब आंसर वही रहेगा, चित्र बदलूँगा, मैग्नेटिक फ़ील्ड वही है, इस चार्ज पार्टिकल के गति को बदलूँगा। आप लोग फटाफट इस एबीसीडी में बताइएगा, क्योंकि सिर्फ हमको लिखा देने से कोई फायदा नहीं, आप जवाब देने लगे मेरा ड्यूटी खत्म। चार्ज पार्टिकल को मैं यहाँ रख रहा हूँ, ऑप्शन वही रहेगा, चार्ज पार्टिकल प्लस क्यू है और इसको आपने गति करा दिया इस दिशा में भी वेलोसिटी से लेफ्ट की ओर, तो इस पर फोर्स लगेंगे निश्चित रूप से। वो फोर्स किधर लगेंगे आप बताएँगे जल्दी से। इस चारों में से एक आंसर सही है, चारों में से एक आंसर सही है, फटाफट बताइए। पूरा मेहनत कर रहे हैं, अब याद रखिएगा आप लोग, खाली भूलिएगा नहीं दो दिन के बाद। चलिए कोई बात नहीं सर, हो तो गया। मैग्नेटिक फ़ील्ड दिशा में ये सभी उंगली को दिखाएँगे दिखाएँगे और ये अंगूठा जो है गति की दिशा में दिखाएँगे। गति इधर हो रहा है तो गति की दिशा में, तो बल ये हथेली जो है वो नीचे की ओर बता रहा है, हमारा बल नीचे की ओर लगेगा। आंसर हो जाएगा बी नंबर, नीचे की ओर होगा। चलिए आपका संतोष सही जवाब है, हमारे सारे बच्चों का सही जवाब आ गया। वेरी गुड, बहुत अच्छा। चलिए तब आप क्वेश्चन बदल देता हूँ तुरंत। आपका क्वेश्चन मैं बदल के आ गया, ऑप्शन भी आपका यहाँ से सही चिन्ह का हटा के अब दूसरा लिखूँगा मैं। फिगर वही है, सब चीज वही है, ऑप्शन वही है, मैग्नेटिक फ़ील्ड का डायरेक्शन वही है। अब यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल को मैं दिखा रहा हूँ, लेकिन ये चार्ज पार्टिकल माइनस में है, ये charge particle negative charge particle है और गति आपका इस दिशा में मैं दिखा रहा हूँ। चार्ज पार्टिकल जो है बोर्ड के तल में नीचे की ओर गति कराया मैंने, negative charge particle for example electron को मैं नीचे की ओर गति करा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो यह मैग्नेटिक फ़ील्ड भी है प्लेन के परपेंडिकुलर अंदर की ओर, ये बल किधर लगाएगा, इस चार में से एक सही आंसर होगा।
तो आप इन सारे पॉइंट को मैग्नेटिक फ़ील्ड तरफ़ दिखा देंगे, मैग्नेटिक फ़ील्ड तरफ़ दिखा दिए, गति, गति के तरफ़ अंगूठा दिखाएँगे, मैग्नेटिक फ़ील्ड गति इधर हो रहा है, मैग्नेटिक फ़ील्ड इनवर्ड है तो फोर्स इधर लगना चाहिए, तो इधर हो जाएगा राइट साइड। लेकिन राइट साइड कब? पॉजिटिव चार्ज के लिए। किसके लिए? पॉजिटिव चार्ज। ये जो अंगूठा का गति दिखाएँगे भी, ये किसके लिए? पॉजिटिव चार्ज के लिए दिखाएँगे। तो पॉजिटिव चार्ज के लिए आपका हो जाएगा राइट साइड, लेकिन निगेटिव चार्ज है तो उसका उल्टा सोचेंगे और वो हो जाएगा लेफ्ट साइड। आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। ठीक है, आप लोगों ने तो वही दे चुका है पहले से, एक दो बच्चे ने ये लिख दिया था। पॉजिटिव होता तो राइट साइड, निगेटिव है तो उसका उल्टा सोचना है। तो जो बच्चे डी दिए थे वो पॉजिटिव सोच इस पर ध्यान नहीं दिए होंगे। ठीक, चलिए अब कंप्लीट हो गया। अब जरा सा चेंज करूँगा फिगर, मिटा दूँ? यस सर, एकदम मिटाइए, हम लोग संतुष्ट है हंड्रेड परसेंट। अब मैग्नेटिक फ़ील्ड को मैं लिख रहा हूँ outward, outward perpendicular to the plane. इसका मतलब उसको शो करेंगे डॉट के द्वारा, डॉट डॉट बना हुआ है मैग्नेटिक फ़ील्ड के बारे में, तो आपको कहना होगा कि वो आउटवर्ड बता रहा है, प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड मैग्नेटिक फ़ील्ड को दिखा रहा है। ये बोर्ड के तल और वो फिगर बना हुआ है किताब में, तो वो होगा कागज के तल के लंबवत बाहर की ओर। यहाँ भी कहेंगे बोर्ड के तल के लंबवत बाहर की ओर, यह मैग्नेटिक फ़ील्ड का दिशा है। इस मैग्नेटिक फ़ील्ड में एक चार्ज पार्टिकल को मैं रख रहा हूँ, पॉजिटिव चार्ज को, प्लस क्यू चार्ज को, और उसके गति की दिशा को इधर मैंने दिखाया, वेग का दिशा इधर है। अब आप लोग जल्दी बता दो मेरे को उस चार में से सही आंसर कौन होगा, आप हमको बताइए जल्दी से। नीचे और ऊपर तो नहीं होगा, गति के दिशा में कभी फोर्स नहीं होता है। गति का दिशा यदि नीचे दिखाते हैं तो नीचे या ऊपर, ये दो बात खत्म हो गया, ए और बी का कोई चांस नहीं होगा, तब दो ही बचेगा, सी और डी। तो सी और डी में एक चूज करना होगा आपको। तो चलिए आइए, अगली बार मैग्नेटिक फ़ील्ड किधर लगना है, आउटवर्ड, प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड, इस दिशा में मैग्नेटिक फ़ील्ड लगेगा बाहर की ओर। गति किधर हो रहा है, नीचे की ओर, हाथ को घुमाना पड़ेगा, ऐसे नहीं ऐसे रखना होगा। बाहर की ओर मैग्नेटिक फ़ील्ड, गति चार्ज पार्टिकल का नीचे की ओर पॉजिटिव है तो नीचे की ओर, तो बल किधर होगा, इस तरफ होगा, तो आपको बोलना होगा लेफ्ट साइड। चार्ज पॉजिटिव है तो हो जाएगा लेफ्ट साइड हो जाएगा, इसका आंसर हो गया राइट। आपका भी जवाब वही है। एक बच्चे ने डी लिखा था, नाम नहीं पढ़ पाए, निकल गया। ए के निराला के, अरे डी नहीं होगा बाबू, क्लियर? सेट हुआ मन में? फिर से बोल देता हूँ, जो जो बच्चे डी जवाब दिए थे, मैग्नेटिक फील्ड गति नीचे की ओर तो बल इधर इस तरफ होगा, मतलब लेफ्ट इधर बता देख बोल रहे हैं हम लोग तो लेफ्ट साइड होगा, ये हो गया आपका। अब चलिए यहाँ पर फिगर को जैसा बदलते हैं और लास्ट आपको क्वेश्चन पूछ रहे हैं, अब आपको जवाब देना है जल्दी से। एक चार्ज पार्टिकल मैंने यहाँ रखा सर, और ये निगेटिव है, निगेटिव चार्ज है, और इसके गति को मैं इधर दिखाया हूँ इस दिशा में। अब बताइए इस पर फोर्स लगेगा तो किधर लगेगा? फोर्स लगेगा तो किधर लगेगा? ए बी सी डी में चुनिए जल्दी से। तो आप लोगों ने आज ये पांचवा क्लास है मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म का। इस पांचवा क्लास में से चार क्लास इसके पहले हो चुका है। उस चारों क्लास में उतना दम नहीं था जितना आज के क्लास में बातें हुई। आज की क्लास को यदि सीख लिया तो समझिए हमारे इस चैप्टर में बहुत सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो गया, बहुत सारी चीज़ों को आसानी से आप समझेंगे। तो इसका आंसर आप लोग दे चुके हैं क्या? क्या दे रहे हैं आप लोग आंसर? ए नंबर। हाँ, यदि चार्ज का गति लेफ्ट है तो लेफ्ट और राइट आंसर नहीं होगा, लेफ्ट और राइट आंसर होने का कोई चांस नहीं है, बस ऊपर नीचे में से एक होगा। तो इसको देखते हैं हम लोग सेट करके। Sir magnetic field outward, charge की गति का दिशा इधर है sir, magnetic field outward, charge का गति लेफ्ट साइड में हो रहा है, लेकिन बल किधर होना चाहिए? ऊपर की ओर होना चाहिए। ये हथेली बता रहा है, पाम ऊपर की ओर होना चाहिए, लेकिन चार्ज निगेटिव है तो ऊपर नहीं होगा, उसका उल्टा क्या होगा? नीचे की ओर होगा। तो आपका आंसर हो गया बी नंबर, सही आंसर हो गया, एकदम राइट। संतुष्ट है? एकदम संतुष्ट है सर, कोई डाउट नहीं, बीच में कोई दिक्कत नहीं। चलिए डियर स्टूडेंट, इस फिगर को मैं डिलीट किया और एक या दो फिगर और बात पूछूंगा मैं आपसे। अब मैग्नेटिक फील्ड को मैं ऐसे दिखा रहा हूं, इस तरह का मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये कहलाएगा, इस तरह का फिगर बुलाएगा यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। एक समान चुंबकीय क्षेत्र को इसी तरह से दर्शाया जाता है कि चुंबकीय बल रेखाएं जो होगा एक दूसरे के समांतर होगा, इक्विडिस्टेंट होगा। एक समान चुंबकीय क्षेत्र, एक समान चुंबकीय क्षेत्र यह है आपका। इसमें एक चार्ज पार्टिकल को मैं गति करा रहा हूं, और ये चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव है। ऑप्शन यही है। अब बताइए इसमें से कौन आंसर सही होगा। आप बच्चों का दिमाग चेक कर रहा हूं मैं। जितने बच्चे छोड़ के चले गए उनको तो पछताना होगा, लेकिन जो बच्चे अभी क्लास में प्रेजेंट हैं वो देखते हैं उसमें से कितने लोग सही जवाब देते हैं हमारे इस क्वेश्चन का। आपका फाइनल एकदम ब्रेन टेस्ट हो रहा है। मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के तल में इस तरह से है जो चित्र में दिख रहा है। चार्ज पार्टिकल नीचे की ओर गति कराते हैं तो बल इस पर लगेगा किधर। चलिए, अब आपने जो भी आंसर दिया, आपका आंसर सही है या गलत है हम नहीं बोलेंगे, आप फिर कुछ बोलोगे। अब रुक जाओ, चैट करना बंद कर दीजिए। तो सुनिए गौर से, मैग्नेटिक फील्ड, ये जो ये सभी उंगली मैग्नेटिक फील्ड के दिशा में दिखाएंगे। उस समय था अंदर की ओर ऐसे करते थे, बाहर की ओर ऐसे करते थे। अब तल के तल में है तो मैग्नेटिक फील्ड इस दिशा में है, लेकिन चार्ज का गति ऊपर नहीं है, नीचे है, तो हाथ को घुमाना पड़ेगा। मैग्नेटिक फील्ड और चार्ज का गति का दिशा ये हुआ, तो बल किधर लगेगा ऐसे, तो बोर्ड के तल के लंबवत बाहर की ओर। सारे आंसर यहाँ गलत हैं। माय डियर स्टूडेंट, मैं आपको यही चेक कर रहा था कि मेरे कितने बुतरू सही जवाब देते हैं। इसमें से एक भी आंसर सही नहीं है। हाँ सर, रोने का मन करता है, रोने का मन करता है। हाँ, इसका आंसर सही होगा आउटवर्ड। ये जो फोर्स होगा यहाँ पर, ये फोर्स आउटवर्ड परपेंडिकुलर। ये सब गलत हो गया, यहाँ पर कोई सही नहीं है।
बोर्ड के तल के लंबवत बाहर की ओर, यही वो आपको बताया जा रहा है, क्योंकि बोर्ड के तल में लेटा हुआ मैग्नेटिक फील्ड, इधर गति नीचे की ओर है तो बल लगेगा बाहर की ओर, आउटवर्ड। संतुष्ट है? हाँ हाँ चलिए, जब संतुष्ट है तो फिर मन है कि मानता नहीं, क्वेश्चन चेंज कर रहा हूं मैं। सर इतना क्वेश्चन मत पूछिए। अच्छा लास्ट क्वेश्चन, अब इसके बाद नहीं पूछेंगे, वह गारंटी। लास्ट पूछ रहे हैं सर, एक चार्ज पार्टिकल है, माइनस में चार्ज है और उसका गति का दिशा इधर दिखा दिया हूं। अपने मन से कोई ऑप्शन नहीं देंगे, आप बोलिए क्या बोलिएगा, left right upward downward outward inward, जो इसमें आपको नजर आवे वो बोलिए। छह आंसर बोल दिए इसमें, upward downward left right outward inward, उस छह में से कौन सही होगा, वर्ड लिख के बोलिए आप लोग। जी एफ म्यूजिक मस्ती, इनवर्ड आपने लिखा, आशीष कुमार ने आउटवर्ड लिखा, रजनीश बाबू ने लिखा इनवर्ड, सुजीत बाबू ने लिखा इनवर्ड। अब चैट बॉक्स तोड़ने लगा, आपने दिख रहा क्या लिखे आप लोग। हाँ, तो यहाँ पर इसका जो जवाब होगा आपका dear student, no force, force ही नहीं लगेगा सर। मैग्नेटिक फील्ड के एंटी पैरेलल है, एंटी पैरेलल है, तो यहाँ कोई नियम लगा के देखिए फोर्स ही जीरो हो जाएगा। और ऐसे भी हम लोग इसको अप्लाई करना चाहेंगे ये मैग्नेटिक फील्ड के दिशा में, तो ये गति के दिशा में होगा ही नहीं कभी। कितनों आप कोशिश कीजिएगा, ये और ये अपोजिट कभी नहीं होगा, इसका मतलब फोर्स भी कभी नहीं लगेगा। जय हिंद, जय भारत, फिर मिलेंगे अगले क्लास में नई एनर्जी नई जोश के साथ।